नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का जो हमारा डिस्कशन रहेगा वो है Study loan के ऊपर रहेगा, क्योंकि इस टाइप के बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज रहती है हमारे पास। जब भी किसी ने भी फॉरेन कंट्री में जाना होता है तो उसके पास इतने ज़्यादा फंड्स नहीं होते, तो वो loan लेकर ही जाता है। किसी से कोई personal loan ले लेता है, किसी आड़ती से या किसी प्राइवेट पार्टी से, तो उसको उसका बहुत सारा इंटरेस्ट देना पड़ता है। तो आज मैं एक कंप्रहेंसिव जो वीडियो लेकर आया हूँ। आगे भी मैंने एक दो वीडियोस बनाई थी loan से रिलेटेड, क्योंकि मेरे पास भी जब क्लाइंट आता है तो वो कहता है सर मैंने तो जाना है, मेरे पास तो फंड है नहीं, फंड आप हेल्प करें। तो अभी मैं कुछ चीज़ें बताऊंगा कि उनके फंडों में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जिनके पास अपनी खुद की प्रॉपर्टी है जो कि आपके नाम पे रजिस्ट्री हो, उनका हम बहुत सारे मेरे पास loan के ऑप्शन है, मैं वो बताऊंगा। जिन लोगों के पास loan है, सॉरी गोल्ड है, loan नहीं गोल्ड है जिनके पास, लोगों के पास, उनको उनके लिए भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, उनको भी इजीली मैं बता दूंगा कि किस टाइप के loan मिल सकते हैं। जिन लोगों के पास फिक्स्ड डिपॉजिट पड़े हुए हैं, जिनको हम एफ डी आर्स कहते हैं, तो उनके लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनके लिए भी loan इजीली बहुत सारे बैंकों से मिल सकता है। तो मैं आज सारी की सारी ये हमारी डिस्कशन रहेगी। मेरे पास बहुत सारे इंटरेस्टिंग केसेस आते हैं, दो तीन मैंने प्रैक्टिकली करके भी देखे हैं, तो उसको करने के बाद फिर मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ प्रैक्टिकली कि मैं अभी ये चीज़ करूँ, क्योंकि जर्मन में बच्चे ने जाना है study करने के लिए फ्री में, कहता है यार वहाँ पे ब्लॉक्ड अकाउंट का बड़ा चक्कर है, ब्लॉक्ड अकाउंट का क्या करें। जहाँ किसी बच्चे ने नॉर्वे में जाना है, वहाँ पे स्टूडेंट फंड्स दिखाने पड़ते हैं नॉर्वे बैंक अकाउंट में, नॉर्वे के अंदर, जो कि चौदह लाख के हैं। जर्मन में आप दस हज़ार पाँच सौ यूरो के हैं, जो कि अप्रोक्स आप नौ लाख रुपया लेकर चलें। जी आई सी अगर आपने खुलवाना है कनाडा का, उसके अंदर साढ़े पाँच लाख रुपया दिखाना पड़ता है। इसी तरीके से एफ टी एस है, उसमें भी आपको आठ दस लाख रुपया दिखाना पड़ता है। तो वो उन पर, क्योंकि वहाँ पर दिखाना पड़ता है, वहाँ भेजने पड़ते हैं, यहाँ पर दिखाने का सिनेरियो अलग है, उनके लिए अनदर वे है। अभी हंड्रेड कंट्रीज़ हम डील करते हैं, हंड्रेड कंट्रीज़ में से हंड्रेड कंट्रीज़ का हमें मालूम है कि ये एम्बेसी किस टाइप के फंड चेक करती है, क्या वो FD OD एक्सेप्ट कर सकती है, आपका फिक्स्ड डिपॉजिट है उसके अगेंस्ट आपने ओवरड्राफ्ट लिया हुआ है, क्या वो एक्सेप्टेबल है, क्या ये वाली एम्बेसी है सिर्फ आपके सैंक्शन लेटर के ऊपर भी, जो आपका loan सैंक्शन लेटर होता है उसके ऊपर वीज़ा दे सकती है, जहाँ ये एम्बेसी है आपके loan सैंक्शन लेटर मिलने के बाद क्या आप उस बैंक ने डिसबर्समेंट भी दी है, पैसे भी बैंक में ट्रांस, पैसे भी आइदर जो पर्सन है उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र कराए हैं या यूनिवर्सिटी के अकाउंट में ट्रांसफ़र कराए हैं, वो चेक करती है। क्या ये एम्बेसी सिर्फ एक दिन पुराने फंड देखती हैं, कोई वेरिफिकेशन नहीं करती, तो वो भी मैं सजेस्ट कर सकता हूँ कि कौन सी कंट्री ऐसी है।
इसी तरीके से कौन सी कंट्री तीस दिन फंड देखती हैं कि आपके पास तीस दिन फंड आपके पेरेंट्स या आपके पर्सनल अकाउंट में होने चाहिए, वो भी जेन्युइन, वो हम बता सकते हैं कि कौन सी कंट्री इस टाइप के फंड देखती हैं। कुछ कुछ कंट्रीज तीन महीने पुरानी फंड देखती हैं लेकिन उनके पास होता नहीं, वो इमीडिएटली बैंक के अंदर डाल देते हैं, तो साथ में सोर्स ऑफ इनकम मांगती हैं कि ये फंड कहाँ से आ गए हैं, तो अभी आपने फ़ॉरेन पढ़ने के लिए जाना है तो आपके पास फर्दर क्या क्या है सोर्स ऑफ इनकम की आपके पेरेंट्स आपको फ़ॉरेन से आ, भेजे, वो आ, आपको फ़ॉरेन से वो भेजे, क्या कहते हैं, आ, इंडिया से पैसे भेजें, तो सारा हमारा रहेगा। पहले आते हैं, मैं एक इंटरेस्टिंग आपके साथ एक बात शेयर करूंगा। एक बच्चा हमारे पास आया, उनके पास प्रॉपर्टी सफिशेंट थी बट पैसा नहीं था। कहते पैसे नहीं है, कोई लिमिट ली हुई है, कोई कुछ लिया हुआ है, पैसे से आई चलाई चलती है, लेकिन प्रॉपर्टी हमारे अपने नाम पे है। हमने कहाँ जाना है? हमने जर्मन जाना है सर, तो हमारे लिए कोई ऑप्शन बताएं जर्मन में। और बच्चे की एजुकेशन भी बहुत बढ़िया थी, चाय भी आ गई, ये भी थक जाता हूँ, थोड़ी चाय भी लेते हैं साथ में। फिर वो कहता है मुझे, वो मुझे कहता है कि सर अभी बताइए क्या कर सकते हैं। बच्चे की एजुकेशन बहुत बढ़िया थी, बीटेक की हुई थी, परसेंटेज अच्छे थे, आइलेट्स की हुई थी। मैंने कहा कि आप ये हमें केस दीजिए, हम आपका केस हैंडल करते हैं। उस बच्चे का मैंने प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन करवाया वहाँ की, तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी का एडमिशन आया, इनवाइस जनरेट होकर आ गया, वहाँ का ऑफर लेटर आ गया, उन्होंने कंडीशनल ऑफर लेटर भी भेज दिया, अनकंडीशनल कंडीशनल, उसके अंदर फीस भी मेंशन कर दी। उसी के बेस के ऊपर वहाँ की वो यूनिवर्सिटी जहाँ से प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जर्मनी की, देखिए इंटरेस्टिंग केस, फीस आई है वहाँ से, मैंने मैक्सिमम फ़ीस वाली यूनिवर्सिटी फाइंड आउट की कि मैक्सिमम फ़ीस वाली यूनिवर्सिटी कौन सी है। फाइंड आउट करने के बाद उसके अंदर फ़ीस लिख कर आई सोलह हज़ार यूरो की, कंडीशन ले लिया। उस बेस के बाद हमारे कुछ बैंकों में लाइजनिंग है, क्योंकि हमारे अपने भी बिजनेस अकाउंट हैं, तो वहाँ की रूल एंड टर्म्स भी पता है, कुछ प्राइवेट भी है, कोई गवर्नमेंट भी है, जैसे एलआईसी हुआ या होर कैपिटल बैंक हुआ, ऐसे कोई बैंक्स हैं। तो उनसे हमने डिस्कस की कि ये बच्चे का, बट हमने उनसे डिस्कशन करने से पहले मैंने उनके साथ बैंकर बैंकर के साथ यही कंडीशन रखी है, चाहे प्राइवेट था चाहे वो गवर्नमेंट था, कि जो डिसबर्समेंट होगी वो हम अपने पर्सनल अकाउंट में लेंगे इंस्टेड ऑफ यूनिवर्सिटी के अकाउंट में। तो उनमें से दो बैंक जो प्राइवेट थे, दे आर एग्रीड कि हाँ हम आपको जो डिसबर्समेंट है, आपका जो एडमिशन लेटर आया है उसके अकॉर्डिंग आपके पर्सनल अकाउंट में देंगे। मैं कहा ठीक है। उनको हमने फिर जो भी उन्होंने प्रॉपर्टी थी वो कोलेटरल रखी, ये पच्चीस लाख तक की प्रॉपर्टी मैंने उनके पास कोलेटरल रख दी, तो उन्होंने पंद्रह लाख का बच्चे को लोन सैंक्शन कर दिया, वो डिसबर्समेंट बच्चे के अकाउंट में डाल दी। उसके बाद किया गया, आ गया बच्चे के पास, मैंने बच्चे को कहा तेरे पास तेरा पैसा आ गया है, अभी तुम क्या कर, इमीडिएटली ब्लॉक्ड अकाउंट खोल इसी पैसे का।
तो जब उसने मेरे पास केस दिया था प्राइवेट यूनिवर्सिटी में, साथ में ही मैंने वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में भी एडमिशन डाला था, मैंने तो उसको फ्री में भेजना था, वहाँ से उसका फ्री में एडमिशन भी आ गया, तो ब्लॉक अकाउंट भी खुल गया, उसी बेस से बेचारा जर्मन चला गया। मतलब वे बहुत है, ये नहीं है कि मैं ये वे खुद फेक है, फेक डॉक्यूमेंट लगाकर करते हैं, नो। मतलब आपका दिमाग कैसे है, आप किस चीज़ को किस वे से यूटिलाइज कर सकते हैं, वो आपका अपना स्किल है। तो अभी लोन की भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आपने विदाउट collateral loan लेना है, आप आ, कौन से बैंक से लेना चाहते हैं, क्योंकि जो मैक्सिमम नेशनलाइज बैंक है उनके पास लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ हैं। अगर आपका एडमिशन वहाँ से आया तो विदाउट कोलेटरल भी आपको लोन मिल सकता है अप टू सेवन सात लाख तक का। हाँ, अगर आपकी फ़ीस ज़्यादा आई हुई है तो वो साथ में कोई कोलेटरल थर्ड पार्टी की कोलेटरल सिक्योरिटी मांग लेते हैं, कोई एफडी हो, किसी की प्रॉपर्टी हो, घर वालों की भी ना हो तो थर्ड पार्टी कोलेटरल भी वो एक्सेप्ट कर लेते हैं, उस वे से भी आपका लोन हो सकता है। बट उनके पास लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ हैं, कोई डिप्लोमा डिप्लोमा के लिए नहीं देते, ना कोई जीआईसी अकाउंट के लिए, लेकिन वो हमारा स्किल है कि वो मैं आपको किस वे से दिलवाऊँ वहाँ के लोन। अभी एक तो ये हो गया, आपको ईजिली मिल सकता है जहाँ की जो पैनल यूनिवर्सिटीज़ हैं फलाना। दूसरा क्या है, अगर आपको लोन चाहिए तो अगर आपके पास प्रॉपर्टी है तो विदाउट एनी प्रॉब्लम, अगर आपका वहाँ पे डिप्लोमा में भी आया हुआ है, बैचलर डिग्री में भी आया हुआ है, लेकिन उनके पास लिस्ट नहीं है, तो आप कोलेटरल सिक्योरिटी रखकर भी अपना लोन ले सकते हैं बैंकों से। वो बैंक में आपको बता दूंगा कि किस वे से आप ले सकते हैं। अभी कुछ बैंक क्या चाहते, कुछ जो यूनिवर्सिटीज़ हैं फॉरेन की, जहाँ एम्बेसीज है जहाँ पे, वो आपके फंड आपके अकाउंट में देखते हैं, कहते हैं कोई बात नहीं, हमें आपके फादर की इनकम टैक्स की रिटर्न चाहिए और फंड चाहे एक दिन पुराने भी हो, एक्सेप्टेड है, लेकिन जेन्युइन होने चाहिए। डिपेंड है कौन सी एम्बेसी में आप केस डाल रहे हैं। सौ कंट्री को डील कर रहा हूँ, टेस्ट तो सबका मुझे पता चल चुका है। मैं साल में एक एक भी किसी कंट्री में एक एक भी वीज़ा डालूँ तो पता तो चल जाता है कि विजय क्या चाहते हैं। तो अभी मैंने कहा ठीक है, कहता यार हमने तो सिर्फ फंड दिखाने हैं, हमारे पास फीस के लिए पैसे पड़े हुए हैं चार पाँच लाख रुपए, या साढ़े पाँच या छः लाख रुपए शेंगन का लगना है। अभी जो दस बारह लाख रुपया या नौ लाख रुपया फंड के लिए दिखाना है वो नहीं है हमारे पास। तो उनके लिए उनको personal loan भी मिल सकता है अगर आपके पास कोलेटरल पड़ी हुई है, उसका जो इंटरेस्ट है दस परसेंट से लेकर सोलह परसेंट का है। अगर आप Study loan लेते हैं वो छः परसेंट से लेकर आठ परसेंट का है, डिपेंड है। आपको LAP भी मिल सकती है, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी भी मिल सकता है, वो भी आप ऑप्शन है, वो छोड़ दीजिए, वो ही आप फंड अपने अकाउंट में दिखा दिए, बैंक आपको दे देगा, उसका भी रेट यही है नौ परसेंट से लेकर बारह परसेंट है। हर एक लोन में हम आपकी हेल्प कर सकते हैं, लेकिन आपके पास क्या ऑप्शन है, आप चाहते क्या हैं। अभी कुछ एम्बेसी सिर्फ फंड देखती हैं, कहते हैं एक दिन पुराने दो दिन पुराने, ना कोई चेक करते हैं, उसमें आपके रिश्तेदार भी हेल्प कर सकते हैं। मैं कहता हूँ आप किसी रिश्तेदार से मंगवा लो एक महीने के लिए, आपका काम चल जाएगा।
तो कुछ एम्बेसी चाहती हैं कि आपके फंड तब तक आपके अकाउंट में होने चाहिए जब तक आप वहाँ पर पहुँच नहीं जाते कंट्री के अंदर। They will check it these things also. तो मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं loan के लिए। आपके पास गोल्ड पड़ा हुआ है, गोल्ड के अगेंस्ट आपको loan दिलवा सकते हैं, उसका rate of interest बारह से लेकर अठारह परसेंट है, कोई चौदह परसेंट लेता है, बारह, उसमें आपको बेनिफिट हो सकता है। अगर आपके पास शेयर पड़े हैं, इक्विटीज़ पड़ी हुई हैं, कोई सिप लिए हुए हैं, या आपके पास जो एन आई डी एल है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, नेशनल डिपॉजिटरी जो प्राइवेट लिमिटेड है, उसकी स्टेटमेंट आती है, वो अपनी स्टेटमेंट ले आइए, उसके अगेंस्ट में भी हम शेयरों के अगेंस्ट में भी आपको कुछ ऑर्गेनाइजेशन से loan दिलवा सकते हैं। मतलब एफडी पड़ी हुई है उसके अगेंस्ट में भी आपको loan मिल जाएगा। बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर आपका ड्रीम फॉरेन कंट्री में पढ़ने का है तो Crown Immigration आपको बेस्ट से बेस्ट loan के भी ऑप्शन प्रोवाइड कर सकती है। लेकिन हमारी कभी भी ये बैड इंटेंशन नहीं रहती कि अभी क्लाइंट आया है इसको यहाँ से भी लूटो, इसको यहाँ से भी लूटो। जो rate of interest होगा वो आपको पे करना पड़ेगा, लेकिन कोई भी फंड कोई फेक टाइप के नहीं होंगे, जेन्युइन होंगे। अगर बैंक ने दी तो बैंक वाले देंगे, अगर कोई थर्ड पार्टी देती है तो वो भी प्रॉपर आपसे सिक्योरिटी लेकर जेन्युइन फंड आपको प्रोवाइड करेगी। उसके अगेंस्ट भी वो लिख कर देगी कि अगर फंड फेक पाए जाते हैं तो उसमें उनकी हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। तो अगर आपने फॉरेन कंट्री में जाना है, पैसों की प्रॉब्लम है, बट आपके पास गोल्ड पड़ा हुआ है, प्रॉपर्टीज़ हैं, एफडीज़ पड़ी हुई हैं, शेयर पड़े हुए हैं, तो Crown Immigration आपके हर एक ड्रीम को फुलफिल कर सकती है। तो फॉरेन से रिलेटेड भी अगर आपकी कोई क्वेरी है, किसी भी कंट्री में पढ़ने के लिए जाना है, उसमें भी एडमिशन करवाएगी तो साथ में loan के भी ऑप्शंस प्रोवाइड करेगी। अंडर वन अम्ब्रेला आपको लॉट ऑफ ऑप्शंस मिल सकते हैं सिर्फ Crown Immigration के ऑफिस में ही। तो इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो डेली मैं अपने चैनल के ऊपर डालता हूँ। अगर आप मुझे डेली देखना चाहते हैं, मेरी वीडियो को डेली देखना चाहते हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर पुश करें। तो लास्ट यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.